तेंक यू पहले कि आपने हम सब को यहां बुलाया इसके बीचे ज़र नॉर्मल थौट था यह क्योंकि एक डेड़ साल पहले मेरा एक्सेजेंट हो गया था तो काफी टफ टाइम चल रहा था वो मेरे को याद एक बहुत जादा क्योंकि आपका कॉल आया था सर मेरे ममी को तो बहुत जादा दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही थी बट जब आपको कॉल आया ममी ने मिरे को बताया कि सर ने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है तब थोड़ा मेंटली रिलाक्स हुआ काफी उसके बाद फिर रिकवरी के टाइम पे आसपास सुनने के लिए मिलता था ज़र की क्रिकेट कभी खेलेगा या नहीं खेलेगा तो मेरे को इसपेशली विकेट कीपिंग के लिए मेरे को बोलते थे कि यार बैट्समेन तो फिर भी कर लेगा बैटिंग कर लेगा बट विकेट कीपिंग करेगा या नहीं करेगा तो पिछले देड़ दो साल देजर यही सोच रहा था कि यार वापस फील्ड में आके जो कर रहा था उससे बेटर करने की ट्राय करनी है और किसी और के लिए नहीं बट अपने आपको प्रूफ करना है नहीं वाबर डेडिगेट करके किया नहीं वापस इंटरनाशनल क्रिकेट खेलना है और इंडिया को चिताने को देखना है तो शुब जब आपका रेकवरी चल रहा था मैंने दो बात किया तो मैं परहें डॉक्टर से चल्चा की थी तो डॉक्टर से मैंने उपेन ने लिया तो भी मैंने कहा कहीं इसको बाहर ले जाना है तो आप मैं ये बताइए तो हम चिंता करेंगे लेकिन वुजए अशिर है था आपकी मा क्या आइड मैविश्वास खाओ ऐसा लग रहा था जो मैं उनसे बात कर रहा था मेरा परिच्चे तो नहीं था कबी मिला तो नहीं था लेकिन ऐसा लग रहा था जयसे वो मुझे आश्वास दे रही है ये रहे बड़ा बड़ा गजब का था जी तो मुझे लगा कि जिसको ऐसी मा मिली है वो कभी बिफल नहीं जाएगा ये मेरा मन में विचारा आया था उसे समय आया था जी और आपने करके दिखाया जी और सबसे बड़ा मुझे लगा मैंने आप से बात किया किसी का दोस नहीं है मेरा दोस है ये बहुत बड़ी बात है वरना कोई भी भाना निकालता गड़ा था डिकना था अपने ऐसा नहीं किया ये मेरी कल्टी थी शायद ये आपका जीवन के प्रती जो ओपननेस है और मैं छोटी-छोटी चीज़ों को अबज़ोर करता हूं दोस और हर से किसी से शीखता हूं मैं साथ बताता हूं आपका जीवन देश के पेशन्टस इन जनरल और प्लेयर्स इन पाटिकुलर बेपका बड़ी इंस्पिरिशन लेंगे जी और मैं जानता हूं जो विकेट के पर होते हैं उनकी जो कोचिंग होती है कितरी कटी होती है गंटों था का गुठे पकड़ा के गड़ा रखने दे थे लेकिन आपने उसी लड़ाई को जीता है जो बहुत बड़ा काम किया जी बदाई आपको तक यूझ जो